हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मैं भूषण आप सबका आपके यूट्यूब चैनल good vibes में स्वागत करता हूँ। कैसे हो दोस्तों? टॉपिक पर आगे बढ़ने से पहले चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। चैनल को शेयर करना भी ना भूलें। आज का टॉपिक है दोस्तों, आज का टॉपिक है मोरपंख। देवों के राजा इंद्र का आसन मोरपंख से बना है। गणपति जी के भाई कार्तिक स्वामी का वाहन मोर है। भगवान कृष्ण के सर पर मोरपंख है। आखिर क्यों इतना इम्पोर्टेंट है मोरपंख, जो वेद काल से इतना पूज्य है? आखिर इस मोरपंख में ऐसा क्या राज है और इस मोरपंख को यूज़ करके हम डेली यूज़ के प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर सकते हैं? घर में मोरपंख रखने से क्या होगा? जिस भी जगह आप मोरपंख रखते हैं वहाँ नेचुरली पॉजिटिव एनर्जी निर्माण होती है। इसीलिए हमें अपने घर में मोरपंख रखने ही चाहिए। अगर आपके ऑफिस में आप पूर्व दिशा की ओर फ्रेम में सात मोरपंख की फ्रेम बनाकर लगाएंगे तो काफ़ी फ़ायदा होगा। जिनको अपने प्रेम संबंध अच्छे रखने हैं वो जोड़ी के फ़ोटो में मोरपंख लगाए, इससे आपके संबंध काफ़ी अच्छे होंगे। जो बच्चे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उन्हें अपने बुक में मोरपंख ज़रूर रखना चाहिए। राधा कृष्ण के प्रेम का प्रतीक मोरपंख है। हम अपने चैनल good vibes में जन्माष्टमी की सीरीज चला रहे हैं, जहां हम बातें बाल गोपाल की माखन चोर की कर रहे हैं। करें मोर पंख से कुछ खास उपाय। इन उपाय में से एक उपाय ज़रूर कर लेना। अगर आपको नेम फेम चाहिए तो रात्रि 12 बजे कृष्ण जन्म के बाद आप भगवान को मोर मुकुट पहनाए। आपके सर पर भी भगवान सुखों का ताज पहनाएंगे। अगर आपकी बॉन्डिंग अच्छी नहीं है, आपको अपने दोस्त के साथ या बॉस के साथ आपकी बॉन्डिंग अच्छी करनी है तो दो मोर पंख ले, उसे एक लाल धागे से बांधे और भगवान को चढ़ा दे और भगवान से प्रार्थना करें कि आप दोनों की बॉन्डिंग अच्छी हो जाए, आपके रिश्ते अच्छे हो जाए। अब मैं आपको जो उपाय बताने जा रहा हूँ, अगर ये उपाय आपने कर लिया तो आपकी कैसी भी विश हो, कैसी भी चाहे कामना हो, वो ज़रूर पूरी होगी। और यह उपाय आप पूरी आस्था से करें, पूरे दिल से और मन से करें, ध्यान रखें। तो दोस्तों उपाय देखो, जन्माष्टमी जन्माष्टमी के दिन एक पीला कागज़ ले और मोर पंख ले, एक कटोरी में शहद ले और मोर पंख से वो शहद में डुबा डुबा कर अपनी विश लिखे और यह पीला कागज़ आप मंदिर में जाकर भगवान के पास रख दे। इसको करने का टाइम शाम सात बजे होगा तो बेहद ही उत्तम। पूरे दिन में आप कभी भी कर सकते हैं, पर ध्यान रखें कि आपको ये करते वक्त कोई टोके ना। यह उपाय आप पूरे मन से करें। आप मुझे thanks कर बोल बोल के थक जाओगे, पर यह उपाय आप पूरे विश्वास के साथ करना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नए टॉपिक पर, ज़रूर करें।
चैनल को शेयर, लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर करें।